यहोशु अध्याय सत्रह फिर युसुप के जेठे मनश्य के गोत्र का भाग चिठ्ठी डालने से यह ठैरा। मनश्य का जेठा पुत्र गिलाद का पिता माकीर जो योद्धा था इस कारण उसके वंश को गिलाद और बाशान मिले। इसलिए यह भाग दुसरे मनश्य के लिए उनके कूलों के अनुसार ठैरा। अर्थात अभिएजेर, हेलेक, असियल, शेकेम, हेपेर और शमीदा जो अपने-पने कूलों के अनुसार युसुप के पुत्र मनश्य के वंश के पुरुष थे। उनके अलग-अलग वंशो के लिए ठैरा। परन्तु हेपेर जो गिलाद का पुत्र माकिर का पोता और मनश्य का परपोता था। उसके पुत्र सलोफात के बेटे नहीं, बेटिया ही हुई और उनके नाम महला, नोवा, होगला, मिलका और तिरसा है। तब वे एलियाजर, याजक, नून के पुत्र यहोशु और प्रधानों के पास जाकर कहने लगी। यहोवा ने मुसा को आग्या दी थी, कि वह हमको हमारे भायों के बीच भाग दे। और यहोशु ने यहोवा की आग्या के अनुसार उन्हें, उनके चचाओं के बीच भाग दिया। तब मनशे को यरदन पार गिलाद देश और बाशान को छोड़ दस भाग मिले। क्योंकि मनशेयों के बीच में मनशेय स्तिरियों को भी भाग मिला। और दूसरे मनशेयों को गिलाद देश मिला। और मनशे का सिवाना आशेर से लेकर मिकमता तक पहुचा, जो शवकेम के सामने है। फिर वह दखिन की ओर बढ़कर इन तपुह के निवासियों तक पहुचा। तपुह की भूमी तो मनशे को मिली। परंतु तपुह नगर जो मनशे के सिवान पर बसा है, वह एप्रेमियों का ठैरा। फिर वह से वह सिवाना काना के नाले तक उतर के उसकी दखिन की ओर तक पहुचा। ये नगर ये देपी मनशे के नगरों के बीच में थे तो भी एप्रेम के ठैरे, और मनशे का सिवाना उस नाले की उतर की ओर से जाकर समुदर पर निकला। दक्खिन की ओर का देश तो एप्रेम को और उत्तर की ओर का मनश्य को मिला, और उसका सिवाना समुदर ठेरा, और वे उत्तर की ओर आशेर से और पुर्व की ओर इस साकार से जा मिली, और मनश्य को इस साकार और आशेर अपने अपने नगरों समेथ बेतचान, इबलाम और अपने नगरों समेथ दोर के निवासी और अपने नगरों समेथ अंदोर के निवासी और अपने नगरों समेथ ताना के निवासी और अपने नगरों समेथ मगिदों के निवासी ये तीन उचे स्थानों पर बसे हैं, परंतु मनश्य उन नगरों के निवासियों को उनमें से नहीं निकाल सके, इसलिए वे कनानी उस देश में बरियाई से बसे ही रहे, तो भी जब इसराइली सामर्थी हो गए, तब कनानीयों से बेगारितों कराने लगे, परंतु उनको पूरी रि क्योंकि अब तक यहोवा हमें आशिशी देता आया है, फिर तु हमारे भाग के लिए चिठ्री डाल कर क्यों एक ही अंशदिया है, यहोशु ने उनसे कहा कि तुम गिंती में बहुत हो, और एप्रेम का पहाड़ी देश तुमारे लिए छोटा हो, तो परिजियों और रपा पहाड़ी देश हमारे लिए छोटा है, और क्या बेचसान और उसके नगरों में रहने वाले, क्या इज्रेल की तराए में रहने वाले, जितने कनानी नीचे के देश में रहते हैं, उन सभों के पास लोहे के रत है, फिर यहोशु ने क्या एप्रेमी, क्या मनश्य अर्थात यूसुप के सारे घ्राने से कहा, हाँ, तुम लोग तो गिंती में बहुत हो, और तुमारी बड़ी सामर्त भी है, इसलिए तुमको केवल एक ही भाग न मिलेगा, पहाड़ी देश भी तुमारा हो जाएगा, क्योंकि वह जंगल तो है, परंतु उसके पेड काट डालो, निकाल सकोगे.